हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज एक और video के अंदर। इसके अंदर अपन आज करने वाले हैं algorithm का एनालिसिस और Complexity के बारे में जानेंगे क्या होता है। अब इसके लिए आपको पहले डिज़ाइन करना आना चाहिए, एक इंट्रोडक्शन होना चाहिए आपका algorithm पे, क्या algorithm है। तो ऊपर आई बटन आ रहा होगा, जाके जल्दी देखो। बाकी पूरी प्लेलिस्ट राइट में दिख रही होगी, अब मैंने पूरी बना रखी है और आगे भी और टॉपिक्स आते जाएंगे। स्टिल कोई टॉपिक मिस होता है कमेंट सेक्शन में बताओ क्या मिस होता है, उसके ऊपर video आ जाएगी। चलो फिर अभी अपन चलते हैं algorithm के एनालिसिस पे, let's go. तो भाई ये है Analysis of Algorithm, क्या होता है देखते हैं पूरा। For a standard algorithm to be good, okay, it must be efficient. ठीक है, एफिशिएंट होनी चाहिए आपकी algorithm, तभी को काम की है। Hence the efficiency of an algorithm must be checked and maintain. ठीक है, अपनी चेक होनी चाहिए और पूरी मेंटेन होनी चाहिए कैसी भाई तुम्हारे algorithm में क्या है, उसकी एफिशिएंसी कैसी आ रही है। अब ये कैसे हो सकता है, ये आपका दो स्टेज में होता है। पहला होता है प्रायरी या Priori, जैसे भी आप बोलते हो इसको यार, अलग अलग प्रोनाउंसिएशन होता है। तो इसका मतलब होता है आपका बिफोर यानी पहले। Hence priori analysis means checking the algorithm before its before its implementation. Implement करने से पहले ही आपको, आपने पहले आंसर निकालने की कोशिश की कि अप्रॉक्सीमेट वैल्यू क्या आ रही भाई, तो उससे आपको पता चल जाएगा। ठीक है, ये थोड़ी कम इफेक्टिव है, क्यों? क्योंकि पता करना पहले से एग्जैक्ट वैल्यू मुश्किल है, आप अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भी पहुंचोगे। देखो जैसे कि अगले पॉइंट में ले रखा है, it gives the approximate answers for the complexity of the program. ठीक है, ये आपको अप्रॉक्सीमेट वैल्यू ही देगा, तो ये इतना बेटर नहीं है, मतलब ये इतना बढ़िया नहीं है। ठीक है, सेकंड आता है अपना posterior analysis. अब ये क्या होता है, पोस्टीरियर का नाम बता रहा है आपका आफ्टर यानी बाद में। Hence posterior analysis means checking the algorithm after its implementation. ठीक है, जैसे आपने इंप्लीमेंट किया उसके बाद में आपको बताता है उसके बारे में, आपको पूरा डेटा देख के भाई कि हाँ इतना टाइम लगा या फिर इतनी स्पेस ली, ऐसे अकॉर्डिंग टू एफिशिएंसी आपकी देता है। तो ये बेटर होता है उसके कंपेरिजन, पहले वाले के कंपेरिजन में। अब आगे लिखा हुआ है, in this the algorithm is checked by implementing it in any programming language, जो भी जो भी आपकी यूज़ कर रहे हो आप algorithm के लिए, एंड एग्जीक्यूटिंग it. ठीक है, तो एग्जीक्यूट और इंप्लीमेंटेशन के बाद में आपको पूरा एनालिसिस आता है भाई कि हाँ किस हिसाब से क्या हुआ, कैसी एफिशिएंसी आएगी, तो इसमें एक्यूरेसी ज़्यादा होती है। This analysis helps to get the actual and real analysis report about correctness, space required and time consumed. ठीक है, और बाकी और भी चीज़ें होती हैं, तो ये आपको posterior analysis बेटर होता है as compare to priori analysis. ठीक है, अब आते हैं अपन algorithm complexity पे। चलो ये देखते हैं क्या है। The complexity of an algorithm can be divided into two types. दो तरह से अपनी डिवाइड हो सकती है। पहली होती है अपनी space complexity. Space complexity नाम ही बता रहा है, amount of memory used by the algorithm to store the variables and get the result, यानी कि अमाउंट ऑफ मेमोरी यूज्ड, यानी कि सिंपल सी भाषा में बोले तो रैम और जो अपने स्टोरेज का जो हो गया का ना वो हो गया, क्योंकि अपन वेरिएबल डिफाइन करते हैं या फिर प्री डिफाइंड वेरिएबल होता है, उनकी जो स्टोरेज होती है तो वो अपना स्पेस लेता है, तो space complexity वो हो गई। This can be for inputs, temporary operation और आउटपुट। ठीक है, इन तीन चीज़ों के लिए होती है। तो space complexity का एक बेसिक आइडिया लग गया। दूसरा होता है अपना time complexity. Time complexity again time से पता चल रहा है, the amount of time that is required by the algorithm to execute and get the result. कितना टाइम लगता है भाई तुम्हारी algorithm को एग्जीक्यूट करने में, सिंपल सी बात है, ये होती है time complexity. This can be for normal operations, condition, if else statement, loop statement. ठीक है, तो आपके कोई भी ऐसी चीज़ें आ सकती है इसके रिलेटेड आपका कितना टाइम लग रहा है if else statement को कितना टाइम लगा एग्जीक्यूट करने में। तो सिंपल सी भाषा में time complexity टाइम पे डिपेंडेंट और space somplexity आपका कितना अमाउंट वो स्टोरेज इनपुट वगैरह सब ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपके algorithm complexity के रिलेटेड। तो बस यार इस video में इतना ही था। आई होप आपको एकदम अच्छी तरह समझ में आया होगी कैसे आप एनालिसिस कर सकते हो और algorithm की Complexity क्या होती है, किस टाइप की होती है, दोनों तरह से मैंने बताया एकदम क्लियरली। स्टिल कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में बताओ। पसंद आया, हेल्पफुल रहा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, और बाकी और आगे टॉपिक्स पर लगातार वीडियोस बन रही है, चिंता करने की जरूरत नहीं है। स्टिल टॉपिक मिस हो जाए तो मेंशन कर देना कमेंट में। So thank you so much for watching and keep supporting guys.